हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 16 जनवरी 2022 और आज के the Hindu news analysis में आप सबका हार्दिक स्वागत है। अगर आप इस Newspaper की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको मिलेगी Telegram पर, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा parivartan IAS Academy Telegram पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे, अगर आप फ्रंट पेज पे बात करते हैं तो फ्रंट पेज पे आधी न्यूज़ जो है पॉलिटिकल न्यूज़ नज़र आएगी, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, जैसे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने देश में अभी आप देखेंगे 2022 में 5 राज्यों के अंदर चुनाव हो रहे हैं। उन 5 राज्यों में जो पॉलिटिकल इवेंट का प्रोसीजर क्या होना चाहिए उसको लेकर इलेक्शन कमीशन ने 22 जनवरी तक किसी भी प्रकार की पॉलिटिकल इवेंट को या रैली को जो है, इवेंट हो सकते हैं, वर्चुअल हो सकते हैं, बट जो रैली होती है उनको प्रतिबंधित कर दिया है या वर्चुअल फॉर्मेट में या डिजिटल फॉर्मेट में कर सकते हैं, बट कुछ रिलैक्सेशन भी अब दिए गए हैं, जैसे इंडोर मीटिंग जो है वह 300 परसेंट तक वो ऑर्गेनाइज करी जा सकती है। ठीक, इसके बाद यहाँ पर बताया गया कि 50% कैपेसिटी जो इंडोर एक तरीके से वेन्यू होता है उसकी 50% कैपेसिटी या 300 पीपल तक हो सकते हैं। इस टाइम देश में गोवा, मणिपुर, पंजाब, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड के अंदर जो इलेक्शन का प्रोसीजर है वो स्टार्ट हो चुका है। और 8 जनवरी को जब अनाउंसमेंट हुई थी तब ये बताया था कि, गया था कि election commission of India virtual starting करने जा रहा। 15 जनवरी तक पहले प्रोविडेड किया गया था, अब बाद में क्योंकि रिव्यू किया गया और ये आगे बढ़ा दिया गया, उसके बाद फिर से रिव्यू किया जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अलग अलग मिनिस्ट्री से लेकर union health and family welfare ministry हो, चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर हो या चीफ सेक्रेटरीज हो, हेल्थ सेक्रेटरीज हो, इनके साथ कंसल्टेशन किया और कोविड नाइन्टीन को लेकर एक तरीके से रिव्यू किया गया। इसके अलावा यहाँ पर स्टेट डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी से भी कंसल्टेशन किया गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि देश के अंदर जो रिस्ट्रिक्शन लगते हैं, लॉकडाउन लगते हैं, उसमें डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी एक तरीके से एक्ट के अंडर ही वो प्रोविजन लगाए जाते हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बोला किसी भी प्रकार की पदयात्रा, साइकिल, बाइक, व्हीकल रैली नहीं हो सकती। आप जीत के बाद जो है वो पटाखे नहीं जला सकते, फोड़ सकते, क्योंकि आपको बिल्कुल शांति से घर पे जाना है। ये सारी चीज़ें बताई गई है और उसी के बारे में पूरा का पूरा प्रोसीजर है। हालांकि अब जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में ने जो दूरदर्शन पर या ऑल इंडिया रेडियो पर जो टाइमिंग है एक तरीके से जो एडवर्टाइजमेंट की, उसको इंक्रीज़ कर दिया गया है। ठीक है, यहाँ पर जो टाइमिंग अलॉट होती है ना दूरदर्शन पर या ऑल इंडिया रेडियो पर, वो डिपेंड करती है कि आपकी political party national political party है, स्टेट पॉलिटिकल पार्टी है, या आप रजिस्टर्ड है, नॉन रजिस्टर्ड है, अलग अलग कॉन्टेक्स्ट में आपको नज़र आएगी। तो ये सारी चीज़ें बताई गई थी। इस तरह की ऑब्जर्वेशन जो है सबसे पहले बिहार में जब इलेक्शन हुआ था 2020 के अंदर, तब ये एक तरीके से गाइडलाइंस जो जारी करी गई थी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा। ठीक, तो ये बेसिक सी जानकारी है। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के बारे में बताया गया। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का सिंपल सा मतलब ये है कि जब से इलेक्शन अनाउंसमेंट होता है और उसके प्रोसीजर कंप्लीट होने तक पर्टिकुलर स्टेट के अंदर मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू रहेगा, यानी आदर्श आचार संहिता इसका हिंदी में मतलब होता है। इसका मतलब ये होता है कि भाई चाहे कैंडिडेट हो, पॉलिटिकल पार्टी हो या वहाँ के अभी जो चीफ मिनिस्टर या मिनिस्टर हो, वो उनको कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन फॉलो करने पड़ेंगे। ये सिंपल सा एक रूल होता है। अगर आप उसका वॉयलेशन करते हैं तो आपके अगेंस्ट एक्शन जो है वो लिए जा सकते हैं। ये इसका साधारण सा मतलब है। इसके बाद बात करते हैं, कुछ छोटी छोटी न्यूज़ आपको नज़र आएगी। यहाँ पर एक फोटोग्राफ आपको नज़र आ रहा है, ये फोटोग्राफ आप देखेंगे और ये फोटोग्राफ असम की मोरीगांव डिस्ट्रिक्ट का है, ठीक है। यहाँ पर माघ बिहू के उपलक्ष्य में एक बुल फाइटिंग का ऑर्गेनाइजेशन किया जाता है। देश के अंदर मकर संक्रांति के अवसर पर बहुत सारे फेस्टिवल अलग अलग जगह पर अलग अलग तरीके के फेस्टिवल सेलिब्रेट किए जाते हैं और इन्हीं फेस्टिवल में देश के अलग अलग हिस्सों में एक तरीके से एनिमल्स को लेकर कुछ प्रोसेशन होता है या बोल सकते हैं कुछ परंपराओं को भी एग्जीक्यूट किया जाता है। कई बार डिबेट शुरू होती है कि एनिमल राइट्स और ह्यूमन ट्रेडिशन के बीच में क्या एक तरीके से बैलेंस क्रिएट किया जा सकता है। जैसे जल्लीकट्टू के बारे में हम पढ़ते हैं, बुल एक तरीके से बुल को कंट्रोल करने की कोशिश करना। इसी तरीके से यहाँ पर आप देखेंगे एक भैंसा है, उसको कैसे आप उसको फाइटिंग को लेकर प्रमोट करेंगे। इसी तरीके से आंध्र प्रदेश में कोक फाइट होती है। इसी प्रकार से आपको कर्नाटका के अंदर देखने को मिलेगी कि वहाँ पर भी इस तरह के रिचुअल्स होते हैं। तो क्या हमारी ट्रेडिशन जो है उसके बीच में और एनिमल्स के राइट के बीच में क्या एक बैलेंस क्रिएट किया जा सकता है, यानी ट्रेडिशन और एनिमल्स को इंजर भी ना करें, उनको डैमेज भी ना करें और ह्यूमंस भी उसकी कई बार क्या होता है कि इस तरह के प्रोसेशन की वजह से इंजरी होती है जिसके बारे में हम पढ़ते हैं। तो ये एक टॉपिक काफ़ी ज़्यादा हाईलाइटेड आपको नज़र आता है। इसके अलावा इसके अलावा छोटी छोटी सी न्यूज़ है कि विराट कोहली ने कैप्टनशिप छोड़ दी टेस्ट चैंपियनशिप टेस्ट कैप्टन के रूप में। ये न्यूज़ जो है बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, बट आ सकती है कुछ एग्जामिनेशन में। अब बात करते हैं unexpected weather led to chopper crash. आपने पढ़ा, हम सब ने देखा कि आ, हमारे जो first chief of defence staff general Bipin Rawat साहब थे और तेरह अदर जो है वो चॉपर क्रैश के अंदर वो शहीद हो गए थे और M one seventeen V five chopper था। इसके क्रैश के बाद एक ट्राई सर्विसेज इंक्वायरी जो है वो शुरू करी गई थी। ट्राई सर्विसेज का मतलब होता है तीनों जो सेवा सर्विसेज होती है हमारी, इंडियन नेवी, इंडियन आर्मी और इंडियन एयरफोर्स, ठीक है। क्योंकि CDS का फंक्शन ही होता है इन सब के बीच में कोऑर्डिनेशन को एस्टेब्लिशमेंट करना। इसी चीज़ को लेकर इंक्वायरी हो रही थी। इंक्वायरी का एक प्रोसीजर होता है, उसी के अंदर यहाँ पर ही बताया गया है कि भाई इसके अंदर अनएक्सपेक्टेड वेदर जो है उसकी वजह से ये चॉपर क्रैश हुआ है। तो उसी को लेकर एक इन्फॉर्मेशन जो है प्रोवाइड करी गई है। ये बताया गया कि स्पेशियल डिसओरिएंटेशन, स्पेशियल डिसओरिएंटेशन जो वर्ड यूज़ किया गया है इसका सिंपल सा मतलब ये होता है कि अल्टीट्यूड, लेटीट्यूड और स्पीड का आइडिया नहीं लगता पायलट को, ठीक है। तो कंट्रोल फ्लाइट इनटू टेरेन वाला रीजन जो उसको कहीं ना कहीं उसके कंट्रोल से बाहर चला गया और एक स्पेशल डिसोरिएंटेशन देखने को मिला। तो कोर्ट ऑफ इंक्वायरी ने किसी भी प्रकार के मैकेनिकल फेलियर, सबटो सबटेज करके या इसमें बोला जाता है कि जानबूझकर कोई गलती करना या नेग्लिजेंस को जो है वो नहीं कहा कि ये नहीं हुआ। इसमें रीज़न इज़ दैट कि यहाँ पर एक तरीके से अनएक्सपेक्टेड वेदर ही एक रीज़न है इसका पूरे के पूरे सिनेरियो में, ठीक है। तो ये एक इन्फॉर्मेशन दी गई, एक इंक्वायरी थी, वो लगभग लगभग कंप्लीट हो चुकी है इस पूरे केस के अंदर, ठीक। तो ये एक बेसिक सी जानकारी है। इसके बाद यहाँ पर अगर हम बात करें, Indian army army day celebration किया जाता है 15 जनवरी को, और 15 जनवरी को सेवेंटी फोर्थ आर्मी डे के उपलक्ष्य पर भारत के जो आर्मी चीफ हैं उन्होंने एक इंपॉर्टेंट और लाउड एंड क्लियर मैसेज दिया, army to keep status quo on border, यानी भारत की जो बाउंड्री है उसको मेंटेन करने के लिए आर्मी जो है वो इंटैक्ट है, किसी भी सूरत में पीछे नहीं हटने वाली है। और ये डेफिनेट सी बात है। इवन इंडियन आर्मी में मैं श्योर नहीं हूँ कि इंडियन आर्मी में अगर वार हो रहा है, मान लेते हैं किसी कंट्री के साथ वार हो रहा है, इंडियन आर्मी में वार नहीं हो रहा है, किसी कंट्री के साथ युद्ध हो रहा है, जैसे पाकिस्तान के साथ हमारा युद्ध हो रहा है, और कोई भी सोल्जर पीछे नहीं हट सकता, this is rule in Indian army. इसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे army chief general M M Naravane साहब ने बोला कि भाई हमारा पेशेंस हमारी ताकत है, सेल्फ कॉन्फिडेंस की, बट ये हमारी कमज़ोर न, इसको हमारी कमज़ोरी न समझो और कोशिश करे कि टेस्टिंग करनी है, वो चीज़ें नहीं करनी। हमारा मैसेज बिल्कुल क्लियर है कि अगर आप स्टेटस को जो है यानी बाउंड्री को चेंज करने की कोशिश करेंगे, वो भी यूनिलेटरली यानी एक तरफा, तो ये कभी सक्सेसफुल नहीं होगी। तो बहुत ही क्लियर कट मैसेज दिया, और ख़ासकर पाकिस्तान और चाइना, क्योंकि हमारे दो नेबरिंग कंट्री ऐसी है जो कि लगातार बाउंड्री को लेकर कोशिश करते हैं उसमें चेंजेस करने की, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर एक छोटी सी न्यूज़ है, चाइल्ड वेलफेयर की in custody battle, supreme court की एक, एक इश्यू, एक तरीके से जुडिशियल प्रोसेसिंग जो होती है उसी के अंदर एक इंफॉर्मेशन टाइप एक केस है जिसको लेकर ये बताया गया कि चाइल्ड का वेलफेयर जो है कस्टडी बैटल के अंदर इंपॉर्टेंट है कि कौन कस्टडी उसका लेगा, पेरेंट्स लेंगे, फादर लेंगे, मदर लेंगे या किसी और को कस्टडी दी जाए। इन सब में सबसे ज़रूरी है कि बच्चे का ध्यान रखा जाए, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और legal right of parents irrelevant in such case, यानी माता पिता के लीगल राइट है कि नहीं है उन सबसे ज़्यादा है उस बच्चे की वेलफेयर, राइट। तो ये एक ब्रीफ इंफॉर्मेशन। कई बार अगर आप देखेंगे 2021 में आई थिंक UPSC prelims में कस्टोडियल, कस्टोडियल डेथ को लेकर या कस्टडी को लेकर, जुडिशियल कस्टडी, पुलिस कस्टडी को लेकर सवाल हुआ था, क्वेश्चन हो सकते हैं। बट जुडिशियल क्वेश्चन का अगर आप यूपीएससी में देखेंगे तो वो मेजर इवेंट होते हैं, उनके ऊपर सवाल पूछे जाते हैं। तो ये बहुत मेजर तो नहीं कहूँगा, जस्ट बेसिक टाइप में है, लेकिन आप इसको मेंशन कर सकते हैं जनरल स्टडी पेपर वन के अंदर। और इसके अलावा अगर आप देखेंगे दूसरे पॉइंट्स में अगर हम मेंशन करते हैं तो इसमें पे, पेपर नंबर फोर जीएस एथिक्स वाले पेपर के अंदर भी पूछा जा सकता है। तो ये पॉइंट जो है आप सिर्फ अपनी नोटबुक के अंदर नोट करेंगे, सुप्रीम कोर्ट की एक स्टेटमेंट है, ठीक है। इसके अलावा ये आप इसको भी आ, माघ बिहू को भी नोट कर सकते हैं। मैं अभी बताऊंगा आने वाले टाइम में कि ये कुछ चीज़ें जो आपको नोट करनी है।
इसके बाद पेज नंबर प-, अ, 5 जो होता है स्टेट इन्फॉर्मेशन वाला होता है, स्टेट के बारे में बताता है। तो इसमें केरला का एक प्रोजेक्ट है सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट, और यहाँ पर आप देखिए ये इसकी मैपिंग है, ठीक है। तिरुवनंतपुरम से कसारगोड की जो इसकी डिस्टेंस होगी कवर करेगी, और एक लंबा चौड़ा आपको नज़र आएगा कि five two nine point four five kilometre की इसमें, अ, डिस्टेंस होगी। और इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा डिबेट इसलिए है कि केरला वो स्टेट है जो कि एनवायरनमेंट और इकोलॉजी के हिसाब से बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है। इसको लेकर कई बार एलिगेशन भी लगते हैं कि भाई ये जो स्टेट है इसके अंदर क्या एक पूरे प्रोसीजर की अगर हम बात करते हैं, क्या इस तरह के प्रोजेक्ट की वायबिलिटी है। अ, जब इवन हमने पिछले कुछ दिनों, कुछ दिन पहले भी देखा था कि यहाँ पर डिजास्टर बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है और उसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर कई बार विरोध भी होता है। इसको लेकर यहाँ पर एक ड्राफ्ट, अ, जो एक तरीके से बोलते हैं D P R, detail project report जो है वो पब्लिश करी गई है केरला गवर्नमेंट के द्वारा। इसके बारे में बेसिक जानकारी दी गई कि ये स्टेशन होंगे, इसके सिग्नल एंड ट्रेन कंट्रोल को जो है European train control system level 2 के दो, अ, स्टैंडर्ड के जो है वो बनाया गया है, तो उसी के बारे में जानकारी दी गई है। लेकिन ये जो डी पी आर है वो फाइनल नहीं है क्योंकि अभी बहुत सारा प्रोसीजर होगा। Railway board, union finance ministry, NITI Aayog और यूनियन कैबिनेट जो है इसके अंदर चेंजेस कर सकते हैं, राइट। मैंने एक बार सवाल पूछा था, फिर रिपीट करूंगा आज आप लोगों के लिए क्वेश्चन है, आप उसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले आपको मेंशन करना है कि वेस्टर्न घाट, क्योंकि केरला एक इंपॉर्टेंट स्टेट है वेस्टर्न घाट का, वेस्टर्न घाट के अंदर कौन-कौन से स्टेट आते हैं ये आप नीचे कमेंट करेंगे। और सेकंड क्वेश्चन ये है कि वेस्टर्न घाट के कंजर्वेशन या प्रोटेक्शन को लेकर दो इंपॉर्टेंट कमेटियां बनी है। मैंने ये सवाल पहले ही पूछा था, फिर पूछ रहा हूँ। उन दो कमेटियों के नाम आपको नीचे मेंशन करना है कि वेस्टर्न घाट को संरक्षित करने या उसको कंजर्वेशन करने या उसको प्रोटेक्शन करने को लेकर जो कमेटियां बनी थी उनके नेम क्या है, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। यहाँ पर मैंने जो फ्रंट पेज में बताया था कुछ फोटोग्राफ आपको नजर आएंगे। ये क-, कर्नाटका का फोटोग्राफ है। यहाँ पर आप देखिए एक बैल जो है उसको मकर संक्रांति पर ऐसे सजाया गया और ऐसे आग के जो जलाई गई उसके बीच से उसको क्रॉस करवाया जाता है। ये जो फेस्टिवल्स हैं अलग-अलग एक रिचुअल्स है, परंपराएं हैं, तो कई बार डिबेट होता है कि इन रिचुअल और इन ट्रेडिशन का ह्यूमन की ट्रेडिशन और उसके अगर आप देखेंगे एनिमल्स के राइट, इनके बीच में क्या रिलेशन होना चाहिए। तो एक डिबेटेबल टॉपिक है। एग्री और डिसएग्री आप हो सकते हैं, बिल्कुल आपको राइट होगा, बट इनमें मेंटेन करना चाहिए, हो सके तो इस तरह की चीज़ों को, अ, एक लिमिटेड स्कोप के अंदर रखा जाए। इसी तरीके से देखिए आंध्र प्रदेश के अंदर मैंने बताया था कोक फाइटिंग होती है, मुर्गों की लड़ाई होती है और इवन दस-दस लाख रुपए तक की बैटल वहाँ पर होती है। तो ये सारी चीज़ें भी आपको देखने को मिलती है। लोग ये बोल रहे हैं कि ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि ये, अ, हार्वेस्टिंग सीजन को सेलिब्रेट करने के लिए, अ, हमारी परंपरा है, उसको, अ, कंटिन्यू करने के लिए हम लोग इसको सेलिब्रेट करते हैं।
इसके बाद बात करेंगे पेज नंबर छः। मैं ये कहूँगा कि आज के द हिंदू का जो सबसे इंपॉर्टेंट पेज है वो है पेज नंबर छः, क्योंकि इसके अंदर आपको बहुत सारी जानकारियाँ मिलने वाली है। पेज नंबर छः पे क्या बताया गया? सबसे पहले बताया गया cloud over foreign leaders Republic Day visit. Bharat में हर साल जो रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन होता है उसमें चीफ गेस्ट के रूप में कोई फॉरेन डिग्नेटरीज आती है। इस बार का विशेष था क्योंकि सेंट्रल एशिया की पांच कंट्री जो है उनके हेड ऑफ द स्टेट या वहाँ के प्रेसिडेंट जो है या प्राइम मिनिस्टर वहाँ के विजिट करने वाले थे। और अब क्योंकि देश के अंदर लगातार कोविड नाइन्टीन का नंबर इंक्रीज हो रहा है, उस कॉन्टेक्स्ट में क्या ये सेलिब्रेशन होगा या नहीं होगा, अगर नहीं होगा तो क्या वर्चुअली प्लानिंग हो रही है इस तरह के सेलिब्रेशन को होल्ड करने को लेकर, उसी को लेकर यहाँ पर लगातार रिहर्सल भी चल रही है और लगातार एफर्ट्स जो आपको देखने को मिलेंगे। अभी केवल दस दिन बाकी है जब देश के अंदर रिपब्लिक डे का सेलिब्रेशन किया जाएगा और भारत सरकार ने सेंट्रल एशिया की पांच कंट्री को इन्विटेशन भेजा था। इन पांच कंट्री की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट था। दूसरा, इसके अंदर क्या कजाकिस्तान के प्रेसिडेंट जो है शामिल होंगे नहीं होंगे, उसको लेकर भी थोड़ा सा कन्फ्यूजन है। अगर आप सेंट्रल एशियन कंट्री की बात करते हैं तो कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान और उज़्बेकिस्तान है। ठीक है, मैं मैप में भी इनको कंफर्म करूंगा आपको। उससे पहले अगर आप यहाँ पर देखेंगे, ये है सेंट्रल एशिया की पांच important country, that is Kazakhstan जो कि बहुत बड़ी कंट्री है, उज़्बेकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान। इस कंट्री में अभी जो घमासान हुआ था वहाँ पर काफ़ी ज़्यादा वायलेंस देखने को मिला था और इनकी जो कैपिटल है नूर सुल्तान, इससे पहले अस्ताना थी, बाद में इनको रीनेम कर दिया गया इनके फॉर्मर प्रेसिडेंट के नेम के ऊपर। ठीक है, इसके अलावा वीडियो क्या ये पूरे के पूरे समिट जो है वो वर्चुअल होगी, इसको लेकर फॉरेन डिग्निटरीज ने कंफर्म कर दिया था कि भाई हम विजिट करेंगे। कजाकिस्तान को लेकर मैंने बताया था कि वहाँ पर एक वायलेंस देखने को मिला, प्राइस हाइक हो गई थी, जिसके बाद इनकी कैपिटल जो सिटी है नूर सुल्तान, वहाँ पर उसको कंट्रोल करने के लिए रशियन ट्रूप भी आए थे। और क्या वहाँ के प्रेसिडेंट जो है उन्होंने एक तरीके से डिप्लोमेट जो है वो नई गवर्नमेंट अपॉइंट करी। इसके अलावा जब उनसे पूछा गया कि क्या वो सर इसके अंदर सेलिब्रेशन में पार्टिसिपेट करेंगे, तो उसको लेकर अगर आप देखेंगे अभी तक की सिचुएशन ये है कि ये फाइव सेंट्रल एशियन कंट्री जो है इनके हेड ऑफ द स्टेट आएंगे, बट गवर्नमेंट जो है भारत में रिव्यू कर रही है कोविड नाइन्टीन को लेकर। माना जा रहा है कि तीस जनवरी या इकतीस जनवरी के एंड तक जो है वो आपको कोविड नाइन्टीन का पीक नज़र आएगा। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए अरेंजमेंट किस तरीके से होगी उन सबको लेकर डिस्कशन हो रहा है। प्लानिंग ये हो रही है कि भाई पंद्रह जन पंद्रह साल से ऊपर के पंद्रह साल से नीचे के जो बच्चे हैं उनको इसमें परमिशन ना दी जाए और केवल वैक्सीनेटेड लोगों को ही परमिशन दी जाए। इसके अलावा सेलिब्रेशन अब ट्वेंटी फोर जनवरी से नहीं ट्वेंटी थ्री जनवरी से स्टार्ट होगा, क्योंकि तेईस जनवरी को सुभाष चंद्र बोस जी की जन्म जयंती है और इस दिन को पराक्रम दिवस के रूप में सेलिब्रेशन करने का भारत सरकार ने डिसीजन लिया है। इसके बाद यहाँ पर ये जो प्रेसिडेंट्स के नाम दिया गया कि ये शामिल होंगे नहीं होंगे, वो सारी चीज़ों को लेकर 25 जनवरी को एक इम्पोर्टेंट मीटिंग होने वाली है फॉरेन डिग्नेटरीज़ के साथ में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये इंसिडेंट होने वाला है। और इससे पहले आप देखेंगे 2021 में प्लानिंग ये थी कि यूनाइटेड किंगडम के जो प्राइम मिनिस्टर है वो इंडिया के अंदर आएंगे, बट कोविड नाइन्टीन की वजह से वो विजिट भी कैंसिल हो गई थी। भारत और सेंट्रल एशिया कंट्री की अगर हम बात करते हैं, बड़ा विशेष महत्व इनका है। और, अ, जिस तरीके से अगर हम देखेंगे अलग-अलग एरिया के अंदर, मैं आपको रिलेशन के बारे में बताता हूँ इन, अ, कंट्रीज़ को लेकर। ये कंट्री अगर आप ज्योग्राफिकली देखेंगे, एक तो ये हाइड्रोकार्बन और नेचुरल गैस या एक तरीके से नेचुरल रिसोर्सेज का बहुत इंपॉर्टेंट हब है। दूसरा, भारत जो लगातार कोशिश कर रहा है कि रशिया तक एक्सेस हो जाए, ईरान, तो ये सेंट्रल एशिया की, अ, रोल प्ले करेंगी इस पूरे सिनेरियो के अंदर। तो इस कॉन्टेक्स्ट में भी, और, अ, ये विजिट अपने आप में विशेष है। अगर आपने थोड़ा सा ध्यान दिया हो, 2014 में जब प्राइम मिनिस्टर, अ, साहब ने ओथ ली थी, शपथ ली थी, तब सारे कंट्री को इन्वाइट किया गया था। इसके बाद 2019 में बिमस्टेक कंट्री को, जिसमें पाकिस्तान ऐड नहीं है, अफगानिस्तान ऐड नहीं है, इनको इन्वाइट किया गया था। और इसके बाद एक बार आसियान की सारी की सारी कंट्री को इन्वाइट किया गया, अब सेंट्रल एशियन को। तो ये एक तरीके से जियो पॉलिटिक्स में एक लाउड एंड क्लियर मैसेज देने के लिए होता है और कैसे भारत की ताकत दुनिया में बढ़ेगी उसको लेकर एक मैसेज दिया जाता है, कैसे हमारे डिप्लोमेटिक रिलेशन जो वो स्ट्रॉन्ग हो रहे हैं उसको लेकर भी इंपॉर्टेंट ये कंसिडर किया जाता है। तो ये इसी के बारे में आपको देखने को मिलेगा। इसके बाद अगर आप देखेंगे, कई बार ये न्यूज़ आती है, जैसे यहाँ पर मेंशन है कि 5 dead in suspected hooch tragedy, Bihar के अंदर 5 लोगों की, अ, डे-, अ, डेथ होगी शराब पीने से। कई बार आता है हूज ट्रेजेडी, नकली शराब, जाली शराब, सप्रेस लिकर, इस तरह के वर्ड आपको देखने को मिलेंगे। आप लोगों को नीचे कमेंट करना है कि सप्रेस लिकर में जो डेथ होती है वो किसकी वजह से होती है। कई आपने इस तरह के नाम सुने होंगे, मिथाइल एथाइल या मेथिल अल्कोहल, एथिल अल्कोहल, इस तरह के। तो एक्चुअल में जो डेथ होती है वो किसकी वजह से होती है, वो आपको सप्रेस लिकर के अंदर ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से डेथ हो जाती है, वो आप नीचे कमेंट करेंगे। इसके बाद जो इस पेज पे अगर हम बात करते हैं, इस पेज पे मेंशन किया गया कि भारत कमिटेड है लिपुलेख पास के आसपास उस रोड को कंस्ट्रक्ट करने को लेकर। मैं मैप में आपको दिखा दूं, इससे पहले आप समझेंगे इस न्यूज़ को। लिपुलेख पास बहुत इंपॉर्टेंट है और बिल्कुल चाइना बॉर्डर पे आपको नजर आया, क्योंकि पास एक इंपॉर्टेंट दर्रा होता है जो क्रॉस करेंगे एक दूसरी कंट्री से। तो यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, ए-, एक कंट्री के अंदर भी हो सकता है, बॉर्डर पर भी हो सकता है। तो यहाँ पर आप देखेंगे, और ये वाला जो है काला पानी, लिपुलेख, ये वाला जो एरिया है यहाँ पर हम रोड बनाएंगे। अब इसी चीज़ को लेकर नेपाल ये बोल रहा है कि भाई ये जो एरिया है ना ये नेपाल के अंदर आता है और अगर भारत इस तरह के एफर्ट्स कर रहा है तो इसका विरोध किया जाना चाहिए। कुछ लोग वहाँ पर एक, एक तरीके से इस पूरे सिनेरियो को रिएक्ट कर रहे हैं। जैसे प्राइम मिनिस्टर साहब ने बोला कि हम लोग टनकपुर और पिथौरागढ़ में न केवल रोड बना रहे हैं बल्कि इसको लिपुलेख और, और ज़्यादा एक्सटेंड करने वाले भी, एक्सपेंड भी करने वाले हैं, विस्तार भी करने वाले हैं। तो इसी सब चीज़ से नेपाल थोड़ा सा नाराज़ है। ऐसा नहीं कि 2022 में आज हम 16 जनवरी को पढ़ रहे हैं तभी ये नाराज़ है, ये नाराज़ तो हमसे बहुत बार हुए हैं और आगे भी हो सकता हो। तो ये पुराना एक इशू है लिपुलेख को लेकर और काला पानी वाला इशू, डिस्प्यूट है दोनों के बीच में। नेपाल इवन क्लेम करता है कि जो सिगोली की ट्रीटी हुई थी, संधि हुई थी, उसके अंदर तो ये एरिया हमारा था, है ना, तो उनका एक अलग तरीके से रिएक्शन है। तो इंडियन एम्बेसी ने ये बहुत क्लियर किया है। अनएम्बिजियस का मतलब होता है स्पष्ट कर दिया, एम्बिजियस थोड़ा सा स्पष्ट हो सकता है, अनएम्बिजियस ये बिल्कुल क्लियर है, क्लियर कट है और वेल नोन और कंसिस्टेंट है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया इसको लेकर कंस्ट्रक्शन करने वाली है और बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो है उस वो इसके अंदर इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। ये एक इंपॉर्टेंट जानकारी इसके अंदर दी गई है, ठीक है। तो ये एक कुछ वहाँ के लोग जो है ये बोल रहे हैं कि भाई इसका विरोध किया जाना चाहिए और भारत को बोलना चाहिए कि कंस्ट्रक्शन आप रोक दीजिए। भारत और नेपाल के बीच में अगर आप देखें, नेपाल हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्योंकि बफर स्टेट है, लेकिन नेपाल और भारत के बीच में बहुत सारे इश्यूज भी हैं, डिस्प्यूट भी है। वो उन डिस्प्यूट में काला पानी लिपुलेख वाला डिस्प्यूट भी आपको नज़र आएगा, ठीक है। यहाँ पर एक ऑर्गेनाइजेशन के बारे में डिस्कशन हुआ जिसका नाम है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, ठीक। आपको नीचे कमेंट करना है कि जो बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है ये किस मिनिस्ट्री के अंडर काम करेगा, ये आपको नीचे कमेंट करना है। इसके बाद यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल की चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में अपडेट करेगी, कुछ नॉर्म जो उनको रिवाइज किया गया। तो ये बेसिक सी इन्फॉर्मेशन है कि इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल को लेकर प्री लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, सिंप्लीफिकेशन कर दिया गया, चार्जेस जो है कितना होगा, चार्जेस में एक्सीड नहीं किया जाएगा, इंक्रीज नहीं किया जाएगा इकतीस मार्च 2025 तक। तो ये बेसिक बेसिक सी इन्फॉर्मेशन है, बहुत इंपॉर्टेंट, इसको कंसिडर न करें। लेकिन ये इंडिया और नेपाल, क्योंकि अगर आप यूपीएससी सिलेबस के अंदर देखेंगे, यूपीएससी मेंस में जनरल स्टडी पेपर टू के अंदर क्लियर कट जो है इंडिया नेबर वर्ड लिखा गया है। इंडिया और नेपाल को लेकर अभी सवाल जो है वो डायरेक्टली हो सकते हैं कि लिपुलेख और काला पानी डिस्प्यूट को लेकर इंडिया और नेपाल के बायलैटरल रिलेशन का एनालिसिस करिए। तो इस टॉपिक को आप अच्छे से नोट करेंगे चार पाँच पॉइंट में। मैं इसको मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट कंसिडर करता हूँ। इसके बाद मैंने कल भी डिस्कस किया था, अगर आपने कल वीडियो देखा हो, कल का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट था इंडिया और फिलीपींस को लेकर और ब्रह्मोस मिसाइल को लेकर मैंने बहुत डिटेल में बताया था, क्योंकि तीन ही टॉपिक डिस्कस करे थे। तो अगर आपने कल का वीडियो नहीं देखा तो आप ज़रूर देखिए, और अगर आप पूरा वीडियो नहीं देखना चाहते तो पहला टॉपिक ही ब्रह्मोस मिसाइल को लेकर मैंने डिस्कस किया है, तो उसी के बारे में ये न्यूज़ है। फिलीपींस ने अप्रूवल कर दी कि ब्रह्मोस मिसाइल डील करने वाला है भारत के साथ 374.96 मिलियन डॉलर, या आप इसको 375 मिलियन डॉलर भी बोल सकते हैं। एक एंटी शिप वेरिएंट जो है खरीदेगा। और दूसरे साउथ ईस्ट एशियन कंट्री के साथ भी भारत की बातचीत लगातार जारी है कि Bharat in central Asia sorry South East Asian country के साथ जो है वो एग्रीमेंट करेगा। किस चीज़ को लेकर? ब्रह्मोस मिसाइल को लेकर। 375 मिलियन डॉलर की हमारी डील हो चुकी है। और ब्रह्मोस मिसाइल जो है एक जॉइंट इनिशिएटिव है इंडिया और रशिया का, और इसको अब जो है वो कहाँ पर भेजा जाएगा? फिलीपींस के अंदर। फिलीपींस की ज्योग्राफिकल लोकेशन भी मैंने बताई थी कि फिलीपींस बहुत अहम कंट्री है, क्योंकि साउथ चाइना सी में और एज यूजुअल मैंने कई बार बताया कि चाइना वो कंट्री है जिस जिस कंट्री के साथ इनकी चाहे ओशियन से बाउंड्री लगे या लैंड रूट से बाउंड्री लगे, इनका डिस्प्यूट है, ठीक है। तो यहाँ पर फिलीपींस के साथ भी डिस्प्यूट है, क्लेम करते रहते कि भाई ये पूरा का पूरा हमारा है। इन्होंने एक लाइन बना दी जिसको नाइन डैश लाइन बोलते हैं। पार्सल और आइलैंड और स्पार्टली आइलैंड ये बोलते हैं कि हमारे अंडर है। अगर ये नाइन डैश लाइन जो है वो मान लेते हैं कि ये इनको कंफर्मेशन कर दी जाती है कि ये तो इनके अंडर है, चाइना के अंडर, तो इसका मतलब ये होगा कि जो यहाँ पर कोई भी शिप क्रॉस करेगी ये इनके एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंडर आ जाएगा, यानी इनको परमिशन चाहिए अगर आप इस पर्टिकुलर इन पर स्पेसिफिक राइट हो जाएंगे इनके, ठीक है। और ये किसी भी प्रकार की United Nation Convention law of sea के को कंसिडर नहीं करते, उनके रूल को नहीं मानते, अलग तरीके से इनका रूल जो है वो चलता है, ठीक। उसी के बारे में यहाँ पर बताया गया। इसके बाद बात करते हैं एक इम्पोर्टेंट कंट्री की जिसके बारे में मैंने कई बार डिस्कशन किया है, जिसका नाम है श्रीलंका। इंडिया एंड श्रीलंका के बायलैटरल रिलेशन को लेकर ही ये न्यूज़ जो डिस्कस करती है, द्विपक्षीय संबंधों को लेकर ये बातचीत करती है। हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर या विदेश मंत्री साहब एस जयशंकर साहब जी ने बात करी बासिल राजपाक्से, जो कि वहाँ के फाइनेंस मिनिस्टर है श्रीलंका के अंदर। वहाँ पर एक विशेष बात ये है, जो राजपाक्से वर्ड है ना, ये आपको बहुत सारे minister, president, prime minister, tourist minister, finance minister, इनके नेम के पीछे नज़र आएगा, क्योंकि वो कंट्री जहाँ पर जिसको सही मायने में मैं मानता हूँ कि जो परिवारवाद शब्द की जो डेफिनेशन है ना, वो श्रीलंका बिल्कुल सही साबित करता है, क्योंकि आधे से ज़्यादा फैमिली मेम्बर इनके मंत्रिमंडल के अंदर हो गए, ठीक है। इसी तरीके से अगर यहाँ पर आप देखेंगे, भारत ने 1.5 बिलियन डॉलर की क्रेडिट फैसिलिटी प्रोवाइड करी है। क्रेडिट फैसिलिटी का मतलब है एक लोन को लेकर एक फैसिलिटी या लोन बोल सकते हैं आप, ठीक है, कि आप 1.5 बिलियन डॉलर तक का लोन ले सकते हैं। और ये किसके लिए होगा? फूड, मेडिसिन और फ्यूल। यानी यहाँ पर श्रीलंका के अंदर ह्यूज लेवल पर इकोनॉमिक मेल्टडाउन हो चुका है और इस कंट्री की हालत बिल्कुल भी सही नहीं है। अगर आपको याद हो, हमने ये पढ़ा था कि लेबनान की इकोनॉमिक क्राइसिस बहुत ज़्यादा, लेबनान वर्ल्ड बैंक ने उसको एक तरीके से मान लिया था कि दिवालिया हो चुका है। तो श्रीलंका 2022 में वो कंट्री हो सकती है जो डेट ट्रैप के अंदर इतना ज़्यादा इन्होंने लोन ले रखा है कि इसको, इसका नाम जो है वो पहले नंबर पर आ सकता है और ये पहला स्थान हासिल कर सकते हैं लोन लेने के मामले में। दुनिया भर से इन्होंने इतना ज़्यादा लोन लिया है। अगर आप बात करेंगे कि अमेरिका ने भी लोन ले रखा हुआ है, बहुत सारी कंट्री लोन लेती है, बट लोन लेने की भी कैपेसिटी होती है, एक लिमिट होती है। इतना लोन मत लो कि उसको पे करने के लिए आपको बहुत सारे आइलैंड, बहुत सारे पोर्ट्स ही सेल करने पड़े। आपको याद होगा कई सारे इन्होंने, जैसे हम्बनटोटा पोर्ट है या कोलंबो पोर्ट्स का कुछ टर्मिनल्स है, वो इनको लीज पर देने पड़ते चाइना को, इतनी ज़्यादा इन्होंने लोन ले रखा, उसको पे कैसे करेंगे, पैसे ही नहीं होंगे। इसी तरीके से भारत ने अप्रूवल किया कि भाई हम 400 मिलियन डॉलर का जो करेंसी स्वैप एग्रीमेंट है उसको अप्रूवल कर रहे हैं। करेंसी स्वैप का मतलब है कि ठीक है आपके पास डॉलर नहीं है तो हम जो है आपकी करेंसी के अंदर पैसा वापस ले लेंगे। दिक्कत ये होती हमने पैसा तो डॉलर में दिया होगा, ठीक है, ये दे रहे श्रीलंकन करेंसी में, श्रीलंकन करेंसी की वैल्यू पाकिस्तान से भी कम हो रही है, ठीक है, तो उस कॉन्टेक्स्ट में दिक्कत ये होती है, हर कंट्री ये चाहती है कि भाई अगर हमने डॉलर दिए तो आप भी डॉलर दें, क्योंकि डॉलर को माना जाता है स्टेबल करेंसी, हार्ड करेंसी के अंदर कंसिडर करेंगे। और उस कॉन्टेक्स्ट में इसके काफ़ी विचार करने के बाद भारत ने डिसीजन लिया है। इसके अलावा फाइव वन फाइव जो है वो एक तरीके से एशियन क्लियरिंग यूनियन के अंदर एक डेफर्ड पेमेंट जो हुई थी, डेफर्ड पेमेंट का मतलब ये होता है कि जो पहले पेमेंट करनी थी लेकिन पोस्टपोन हो गई थी किसी वजह से, लोन एक तरीके से होता है जो पोस्टपोन हो गया था वो फिर से शुरू किया गया है। और वन बिलियन की डॉलर की हेल्प जो वो श्रीलंका को इसेंशियल आइटम खरीदने के लिए, खासकर 500 मिलियन डॉलर जो है भारत से फ्यूल खरीदेंगे, इसको लेकर उनको दिया गया है। इससे पहले चाइना के चाइना के मिनिस्टर भी यहाँ पर विजिट करके गए थे और ये बताया था कि क्योंकि श्रीलंका जो है हिस्टोरिकली एक बैटल लड़ रहा है, एक तो कोविड नाइन्टीन है और इकोनॉमिक क्राइसिस बहुत बड़े लेवल पर है, इसकी वजह से वहाँ पर जो इसेंशियल आइटम है उनकी शॉर्टेज यहाँ पर देखने को मिलती है। इनके अलावा यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो जो मीटिंग किया इससे पहले वहाँ के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं या फाइनेंस मिनिस्टर है उनकी विजिट हुई थी और बातचीत करी थी इस पूरे इश्यू को लेकर। भारत रिसेंट में कई सारे प्रोजेक्ट पर इन्वेस्टमेंट कर रहा है, चाहे वो पोर्ट्स हो, इंफ्रास्ट्रक्चर हो, एनर्जी हो, पावर हो, मैन्युफैक्चरिंग हो। और रिसेंटली एक त्रिंकोमाली प्रोजेक्ट काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहा था, जिनमें भारत की इंडियन ऑयल कंपनी जो है वो एक तरीके से लंका इंडियन ऑयल कंपनी की सब्सिडरी जो के नाम से ये मॉडर्नाइज करेगी, इनको काफ़ी इंपॉर्टेंट इनका प्लेस है। और भारत ने बोला कि जो फिशरमैन है, ये एक इशू रहा था तमिलनाडु और पुडुचेरी के बहुत सारे मछुआरा समुदाय के जो लोग होते हैं उनको अरेस्ट कर लिया था, क्योंकि श्रीलंका ने बोला कि जो इंटरनेशनल जो सीट एक बाउंड्री होती है, मैरीटाइम बाउंड्री, उसको इन्होंने क्रॉस किया। अब ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड पर इनको रिलीज़ करने को लेकर भी भारत सरकार ने बोला कि इनको भी आप छोड़िए। तो आने वाले टाइम में जो फिशरमैन है तमिलनाडु और पुडुचेरी के, उनको रिलीज़ किया जा सकता है। इसके बाद पेज नंबर नाइन पे चाइना और ईरान के बीच में जो एग्रीमेंट हुआ था 25 साल को लेकर, उसको इम्प्लीमेंटेशन करना जो है शुरू करने वाले हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट ये स्ट्रेटजिक एग्रीमेंट है। और इसी चीज़ को लेकर भारत की दिक्कत भी है कि भारत ने जो ऑयल परचेज करने की कैपेसिटी वो काफ़ी कम कर दी थी।
और ईरान और इंडिया के रिलेशन थोड़े से कमज़ोर हो गए थे, लेकिन भारत के लिए ईरान बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर हम मान लेते हैं कि ईरान के साथ हमारे रिलेशन थोड़े ख़राब होते हैं तो क्योंकि पाकिस्तान के साथ हमारे रिलेशन इतने अच्छे हैं नहीं, ठीक, अफ़गानिस्तान खुद क्या करेगा इसको खुद को नहीं पता। ईरान की अगर हम बात करें, अगर हम देखेंगे यहाँ पर चाबहार पोर्ट को डेवलप कर रहे हैं और यहाँ पर अगर चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट बढ़ जाता है तो हमारे लिए एक दिक्कत ये है कि इसके बाद सीरिया, टर्की, इराक जो है स्टेबिलिटी को लेकर स्ट्रगल कर रहे हैं। टर्की के साथ भी बहुत बहुत अच्छे रिलेशन हम नहीं कह सकते क्योंकि कई बार ये एंटी इंडिया स्टेटमेंट देते रहते हैं। तो इस कॉन्टेक्स्ट में मान लेते हैं कि हमें तुर्कमेनिस्तान जाना हो और ये सारी country Iran, Afghanistan, Pakistan air route की जो परमिशन ना दे तो क्या होगा, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब को विजिट करने के लिए बहुत लंबी यात्रा करनी पड़ सकती है, क्योंकि ये तो हो ही नहीं सकता हिमालयन रूट से नहीं क्रॉस कर सकते, क्योंकि ये फिजिबल नहीं है और सेफ कंसिडर नहीं किया जाता, बहुत ज़्यादा अल्टीट्यूड पे है, तो इसलिए ये बहुत लंबी विजिट हो सकती है, तो ट्रैवलिंग टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा। और दूसरा स्ट्रेटेजिकली भी काफ़ी ज़्यादा नेगेटिवली ये प्ले रोल प्ले करता है। अब बात करते हैं कि चाइना और ईरान के बीच में जो एग्रीमेंट है ये आखिर करना क्या चाहते हैं दो कंट्री, और चाइना आपको बोलेगा कि बहुत ज़्यादा मदद करना चाहते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको नज़र आएगी। चाइना ने बोला कि एक इम्प्लीमेंटेशन जो स्ट्रेटेजिक एग्रीमेंट था ईरान के साथ उसको स्टार्ट होने वाला है, और ईरान के ऊपर जो वेस्टर्न कंट्रीज ने खासकर यूनाइटेड स्टेट ने जो सैंक्शन लगाए, प्रतिबंध लगाए हैं, जिसकी वजह से ईरान के लिए ज़रूरी था। ईरान के लिए ज़रूरी क्यों था? ईरान पर इतना ज़्यादा प्रतिबंध लगाया गया कि इनके पास ऑप्शन नहीं है। चाइना इनके लिए ऑप्शन की तरह कंसिडर करता है और चाइना चाहता है कि वेस्टर्न एशिया के जितने भी एंटी वेस्टर्न एशियन कंट्रीज़ है उनके साथ अलायंस को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग किया जाए। तो इसी के साथ इनका एक एग्रीमेंट है जो एनर्जी, सिक्योरिटी, इंफ्रास्ट्रक्चर, कम्युनिकेशन, इन सब के ऊपर जो है ये काम करेंगे। 2020 में भी इसके डिटेल जो एक एग्रीमेंट हुआ था, बट बहुत ज़्यादा डिटेल जो पता नहीं थी। इसके अलावा चाइना जो है इस यहाँ से बड़े लेवल पर ऑयल परचेज करने की कैपेसिटी रखता है, ऑयल इसको ख़रीदने की क्षमता रखता है, क्योंकि ऑयल उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट भी है और ये एक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है ईरान को भी कि वो ऑयल अपने सेल कर सकता है। इन सब के बीच में 2015 में जो ईरान और पी फाइव प्लस वन यानी परमानेंट पाँच मेंबर जो है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के और जर्मनी, इनके बीच में एक एग्रीमेंट हुआ था न्यूक्लियर वेपन को लेकर, जो डील जिसको बोलते हैं। बाद में 2018 में यूनाइटेड स्टेट के जो प्रेसिडेंट थे डोनाल्ड ट्रंप, उन्होंने इससे विड्रॉल कर लिया था और अब फिर उस, उस पर बातचीत हो रही है कि क्या इसके अंदर फिर से एंट्री करें। तो चाइना ये बोलता है कि भाई ये जो किसी एक कंट्री का प्रतिबंध लगाया गया है ये सही नहीं है और यूनाइटेड स्टेट को यहाँ पर भी वो क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, ठीक।
इसके बाद एक कंट्री न्यूज़ में आई, वो है एक आइलैंड कंट्री टोंगा करके, ठीक है, बहुत ही छोटी सी कंट्री है आइलैंड कंट्री। यहाँ पर पैसिफिक ओशन के अंदर जो वोल्केनो देखने को मिली और उसके बाद सुनामी अलर्ट यहाँ पर जो है जारी किया गया पूरे रीजन के अंदर। तो इसी के बारे में बात करेंगे थोड़ा सा। सबसे पहले आप इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन को देखिए। ये इसकी ज्योग्राफिकल लोकेशन ऑस्ट्रेलिया के ठीक राइट हैंड साइड अगर आप देखेंगे तो ये एक छोटी सी कंट्री है टोंगा, ठीक। यहाँ पर वोल्केनो इरप्शन हुआ। वोल्केनो का क्या मतलब होता है, सिंपल सा मैं आपको बता दूं। वोल्केनो का मतलब ये होता है कि जब अर्थ से यानी हमारी जो ज़मीन होती है बहुत नीचे से कुछ लावा सॉरी कुछ लावा सॉरी गैस हो गया या एसिड यानी राख के जो कण होते हैं और जो एक मोल्टन रॉक मटेरियल होता है उसको लावा बोलते हैं, रेड कलर का आपने देखा होगा। ये जब ज़मीन पर ऊपर आना शुरू होता है तो उसकी वजह से सुनामी के अलर्ट हो सकते हैं। इसमें गैसेज की अगर हम बात करते हैं तो इसमें सल्फर कंपाउंड हो सकता है, नाइट्रोजन कंपाउंड हो सकता है, डस्ट हो सकती है, क्लोरीन और हाइड्रोजन भी माइनर रीजन में हो सकती है और एरागोन, ठीक है। तो एरागोन करके ये कई सारी गैसेज आपको देखने को मिलेगी। इसी वजह से यहाँ पर सुनामी को लेकर अलर्ट किया गया कि ये अंडर सी जो है वो वोल्केनो इरप्शन हुआ है। वोल्केनो दो तरह के होते हैं, एक्टिव वोल्केनो और दूसरा जो है बिल्कुल शांत सा वोल्केनो आपको नजर आएगा। भारत में भी इस तरह के वोल्केनो खासकर अंडमान और निकोबार आइलैंड में आपको देखने को मिलते हैं। जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्री की जो बेल्ट है इसको माना जाता है कि ये एक तरीके से वोल्केनो की बेल्ट है। तो वोल्केनो, सुनामी और अर्थक्वेक ये तीनों के तीनों ही बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है भा, भारत में अपनी UPSC सिविल सर्विस प्रिपरेशन के लिए और इसमें जनरल स्टडी पेपर वन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके बाद यहाँ पर एक टॉपिक के बारे में डिस्कशन किया गया है रेयर अर्थ सप्लायर्स को लेकर, रेयर अर्थ मटेरियल को लेकर। अगर आपने UPSC prelims के क्वेश्चन को देखा होगा 2011 से 2021 तक, आई थिंक 2011, 12, 13 के आसपास अगर आप देखेंगे, इन सालों में यूपीएससी ने एक सवाल पूछा था रेयर अर्थ मटेरियल को लेकर, जो न्यूज़ में उस टाइम पे थे। फिर फिर से ये न्यूज़ में है रेयर अर्थ सप्लाईज की अगर हम बात करते हैं तो इसमें बताया गया कि यूनाइटेड स्टेट की जियोलॉजिकल सर्वे जो है उन्होंने बताया कि अमेरिका को प्रोटेक्ट करने के लिए रेयर अर्थ मटेरियल पर जो डिपेंडेंसी है चाइना के ऊपर उसको रिड्यूस करना है और 2025 तक स्ट्रेटेजिक रिजर्व हमें बनाने चाहिए। अब मैं आपको बताता हूँ कि रेयर अर्थ एलिमेंट्स का एक्चुअल में फंडा क्या है। सत्रह एलिमेंट को कंसिडर किया जाता है कि भाई ये रेयर अर्थ एलिमेंट है। इन एलिमेंट्स की अगर आप बात करेंगे सत्रह एलिमेंट्स में तो ये सत्रह एलिमेंट आते हैं। जस्ट एक बार आप इसको वीडियो को पॉज करना और इनको थोड़ा सा पढ़ लेना, ठीक। अब बात करते हैं दुनिया में रिजर्व कितना, सबसे ज़्यादा आप देखिए सैंतीस पॉइंट नौ परसेंट रिजर्व है चाइना के पास, सबसे बड़ा रिजर्व जो है वो चाइना के पास। इसके बाद वियतनाम के पास भी अच्छा खासा अठारह पॉइंट नौ परसेंट, भारत के पास भी अच्छा खासा है फाइव पॉइंट नौ, इसके बाद ब्राज़ील में एटीन पॉइंट वन, रशिया में बहुत बड़ा है और अलग अलग कंट्री में बताया गया। यानी चाइना जो अगर आप देखेंगे अकेला बहुत बड़ा रिजर्व जो है कंटेन करता है, दुनिया में बहुत बड़े इसके रिजर्व है। अगर हम इसका माइन प्रोडक्शन की बात करते हैं तो चाइना सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन करता है, फिर यूएस, फिर म्यांमार, इसके अलावा फिर Australia, Madagascar, India, Russia, Thailand, Vietnam, Brazil, Brunei, other. Important क्यों है? इंपॉर्टेंट इसलिए है कि इनका अलग अलग पर्टिकुलर इस्तेमाल होता है, जैसे मैग्नेट से लेकर light, screen, glasses, catalyst, batteries और स्टील अलॉयज, यानी बहुत ज़्यादा वाइड रेंज ऑफ यूजेज इसको आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं पेज नंबर जो नेक्स्ट है, पेज नंबर टेन पे। Page number ten science and technology का जो पेज है उसमें एक ही चीज़ को डिस्कशन किया गया कि कोवैक्सीन की जो बूस्टर डोज है वो एक तरीके से न्यूट्रलाइजिंग करने में एंटीबॉडीज़ को मदद करती है और इस तरह की स्टडी हुई उसी के बारे में बताया गया। इसके बाद जो पेज नंबर इलेवन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं इस पेज पे भी। पेज नंबर इलेवन जो है F A Q, frequently asked question वाले जितने भी टॉपिक है, जो सेकंड पार्ट आएगा वीडियो का, क्योंकि ये बहुत लंबा हो जाएगा, उसमें आएगा ये वीडियो एडिटोरियल वाले पार्ट के अंदर इसमें डिस्कशन करेंगे। चारों के चारों इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, इसके बाद लास्ट जो पेज होगा ये प्रोफाइल, इस तरह की चीज़ें आप स्टोरी टाइप में पढ़ सकते हैं। एस सोमनाथ साहब जो न्यूज़ में रहे, इसरो के नए चेयरमैन हैं, इस तरह की न्यूज़ ये स्टोरी टाइप में आप इनको कवर करिए। लास्ट पेज आता है बिजनेस पेज, जो पेज नंबर तेरह पे जो बिजनेस पेज इसके बारे में कवर करेंगे। और ये भारत और चाइना के इकोनॉमिक रिलेशन को लेकर बताया गया कि वन टू फाइव बिलियन यानी एक सौ पच्चीस बिलियन डॉलर का ट्रेड जो है क्रॉस कर चुका है दो हज़ार इक्कीस के अंदर, ये डेटा जो शेयर किया गया। इसके अलावा पिछले साल हंड्रेड बिलियन डॉलर था से ज़्यादा क्रॉस हो चुका और भारत ने बहुत ज़्यादा इंपोर्ट भी चीज़ें करी है और वाइड रेंज ऑफ आप मानेंगे कि इतना बड़ा ट्रेड जो दोनों कंट्रीज़ के बीच में होता है, तो कई जो कई बार हम बोलते हैं कि ये जो बिल, बिल्कुल बाइकआउट कर देना चाहिए, एक तरीके से समाप्त कर देना चाहिए, वो चीज़ें थोड़ी सी प्रैक्टिकल अभी के लिए नहीं है क्योंकि हमारे पास अल्टरनेट नहीं है। अगर आप बायलेटरल ट्रेड की बात करेंगे तो यहाँ पर बड़े लेवल पर one twenty five point six billion dollar increase हुआ है और इसमें हम लोग ninety seven point five billion dollar तो इंपोर्ट करते हैं, यानी लगभग लगभग सौ बिलियन डॉलर के आसपास हम इंपोर्ट करते हैं और उसके अलावा हम सत्ताईस अट्ठाईस बिलियन डॉलर जो है वो एक्सपोर्ट करते हैं। तो ये बहुत बड़ा आपको गैप नज़र आएगा और दोनों के बीच में ट्रेड डेफिसिट जो है वो ह्यूज क्वांटिटी के अंदर नज़र आता है। अगर हम बात करते हैं भारत एक्सपोर्ट क्या करता है, आयरन और एक्सपोर्ट करते हैं, कॉटन एक्सपोर्ट करते हैं, raw material based commodity export करते हैं और अभी न्यूज़ में आया था कि राइस भी एक्सपोर्ट करने के बारे में प्लानिंग है। इसके अलावा इंपोर्ट में लार्ज क्वांटिटी इंपोर्ट करते हैं इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल मशीनरी की, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, मैंने अभी थोड़े दिन पहले बताया भी था कि ये जो होता है एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, यानी अगर भारत को माना जाता है कि फार्मेसी का हब है तो उसी फार्मेसी को बनाने के लिए जो एक चीज़ चाहिए वो होती है रॉ मटेरियल, और रॉ मटेरियल को ही आप बोलेंगे एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स। ठीक है, इसके अलावा बड़े लेवल पर मेडिकल सप्लाईज, ऑक्सीजन से लेकर पीपी किट, ये सारी चीज़ें भी इंपोर्ट करेगी। ट्रेड के बारे में बताया गया, सबसे बड़ा ट्रेड जो होता है इनका आसियान के साथ होता है eight seven eight point two billion dollar. इसके अलावा यूरोपियन यूनियन के साथ जो eight two eight two eight पॉइंट वन बिलियन डॉलर और यूनाइटेड स्टेट के साथ seven double five point six billion dollar. ये इतना ज़्यादा ट्रेड आपको देखने को मिलेगा इन सब के बीच में। यानी कोविड नाइन्टीन के दौर में भी चाइना जो तरक्की कर रहा है, जो पॉजिटिवली ग्रोथ आपको देखने को मिलेगी, आप देखिए ह्यूज क्वांटिटी में ट्रेड इनका है। और एक बात इंपॉर्टेंटली नोट करेंगे कि वेस्टर्न कंट्री से भले ही इनका कितना भी डिस्प्यूट हो, लेकिन इकोनॉमिकली बहुत अच्छा ये रिलेशन इनका नज़र आता है। तो आज के द हिंदू एनालिसिस में इतना ही। और जो एफ ए क्यू वाला जो टॉपिक है वो एडिटोरियल पार्ट में आज कवर करेंगे स्पेसिफिकली, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट है, डिटेल में उसके बारे में भी पढ़ेंगे। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। थैंक यू ऑल, जय हिंद।